Ayesha's Cook Book में अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ पर्सनल पिज़्ज़ाज़ बनाने की रेसिपी। इसके लिए यहाँ पर एक बाउल में चार कप मैंने मैदा ऐड किया है, two tablespoon instant yeast, two tablespoon sugar, one teaspoon नमक, अराउंड थ्री फोर टेबल स्पून में इसमें ऑयल ऐड कर रही हूँ। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर ये मिक्स करने के बाद अब मैं इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करूँगी और अपनी डो रेडी कर लूँगी। डो रेडी करने के बाद ऊपर मज़ीद थोड़ा सा ऑयल ड्रिज़ल करके ब्रशिंग करके ढक्कन लगा के इतनी देर के लिए रख दूँगी, मैक्सिमम फोर्टी मिनट्स या एक घंटे के लिए, ताकि हमारी डो राइज़ हो जाए। तो जनाब डो राइज़ हो गई थी। अब यहाँ पर मैंने इसको निकाल के बोर्ड पे रख दी है। अब हमने जितने भी अपने पिज़्ज़ाज़ बनाने इतने पोर्शन में मैंने इसकी कटिंग कर दी है। ये जो पोर्शंस हैं अब हम इनके गोल पेड़े बना लेंगे। पेड़े बनाने के बाद यहाँ पर चार पिज़्ज़ाज़ जो हैं मैं उनको बेक करूँगी और चार जो हैं मैं उनको फ्राई पैन में बनाऊँगी। बेक करने वाले मैंने बेकिंग ट्रे पे सेट कर दिए हैं। सबसे ऊपर मैं इसके ऊपर ऐड कर रही हूँ पिज़्ज़ा सॉस। आप चाहें तो केचप भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर मेरे पास टेंडर चिकन चंक्स हैं, कॉर्न्स हैं, डाइस कटिंग टमाटर, डाइस कटिंग शिमला मिर्च और डाइस कटिंग प्याज है। वन बाय वन सभी मैं इसके ऊपर सेट करूँगी। ये आपकी चॉइस है, आप चाहें तो कम करें या ज़्यादा करें वेजेस या चिकन। अब मैं इसके ऊपर चीज़ ऐड करूँगी। चीज़ ऐड करने के बाद थोड़ा सा ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स और स्प्रिंकल कर दिए हैं। अब मैं इसको बेक होने के लिए रख दूँगी। आप अपने ओवन के हिसाब से बेक कर लें। यहाँ पर चार पिज़्ज़ाज़ मेरे बेक हो गए हैं, ये आप देख सकते हैं। अब मज़ीद जो चार हैं हम उनको फ्राई पैन में एज इट इज़ हम उनकी ड्रेसिंग करेंगे। सब कुछ ऐड करने के बाद बिल्कुल स्लो फ्लेम पे ढक्कन लगा के फ्राई पैन पे रख देंगे मैक्सिमम पाँच से आठ मिनट के करीब। तो जनाब यहाँ पर ये आप देख सकते हैं फ्राई पैन के पिज़्ज़ाज़ भी हमारे रेडी हैं। तो जनाब यहाँ पर ये सभी पिज़्ज़ाज़ हमारे रेडी टू गो हैं। अगर आपको पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।